Hello traders, welcome back again to your own channel. क्या हुआ आज Nifty और Bank Nifty एग्जैक्टली 100% मैंने बहुत दिनों बाद ऐसा देखा कि एक जैसे रेंज में Nifty और Bank Nifty क्लोज हुए हैं। आज देखिए Nifty के अंदर अगर देखें आप तो 2.89% का पॉजिटिव एंड Bank Nifty में 2.88% का पॉजिटिव। तो आप मान सकते हैं 100% एक दूसरे को कॉपी करता चले गया Nifty और Bank Nifty. जब भी ऐसा होता है तो बहुत बड़े ट्रेड मिले हैं, पास्ट में भी हमने करके दिखाया है और आज भी देखिए कितना बड़ा हमें मौका मिल चुका था। अभी मैं एक डिटेल आपको चार्ट दिखाना चाहता हूं। यहां पे आप देखेंगे स्क्रीन पे अभी Nifty का चार्ट मैंने खोल दिया है और डेली टाइम फ्रेम हम डिस्कस कर रहे हैं because आज फ्राइडे है, कल छुट्टी है, परसों छुट्टी है, मंडे को आपको ट्रेड मिलने वाला है। तो हम बड़े टाइम फ्रेम में एटलीस्ट देखते हैं कि मार्केट स्ट्रक्चर बना कैसा रहा है। इस स्ट्रक्चर में आप देखेंगे कि यहां से एग्जैक्टली मिड ऑफ अक्टूबर से 18,500 के आसपास से मार्केट ने डाउन ट्रेंड शुरू करा। कहां तक? यहां पे देखिए मिड ऑफ दिसंबर तक। उसके बाद मार्केट ने लो कहां पे लगाया? 16,270। अब आप चार्ट को बड़े ध्यान से समझिएगा, यहां से नीचे आया, फिर यहां से ऊपर गया, कहां तक गया? 18,400, ऑलमोस्ट कितना? ओनली 100% का डिफरेंस प्रीवियस हाई से। नेक्स्ट टाइम मार्केट नीचे गया, कहां तक गया? 15,700 या फिर 650 के आसपास। प्रीवियस लो से कितना लो? Only and only 300 to 400 points. उसके बाद मार्केट ने फिर रिकवर करा, कहां तक? 18,200 और प्रीवियस हाई कितना था? 18,400, तो ओनली 200 का डिफरेंस। अभी मार्केट डीप कर चुका है, कहां पे? एग्जैक्टली 15,700 पे। 100% प्रीवियस लेवल के आसपास मार्केट आ चुका है और यहां पे क्या हुआ? मार्केट ऊपर गया, फिर गैप डाउन खुला, फिर गैप अप खुला। अभी मार्केट यहां पे क्या हो रहा है? कंफ्यूजन में आ चुका है। मार्केट यहां से डाउन ट्रेंड में कंटिन्यूटी करेगा या फिर फिर से एक बार जिगजैग के मोड में मार्केट आ जाएगा। अगर मार्केट जिगजैग शुरू करेगा तो Nifty में एटलीस्ट हमें कहां तक देखना चाहिए? 18,400 तक। और डाउन में अगर ये ब्रेक करता है तो हम क्या कर सकते हैं? डेली एनालिसिस को करके इसको बहुत बढ़िया से ट्रेड कर सकते हैं। ऐसा ही कुछ हम डिस्कस कर सकते हैं Nifty बैंक के अंदर भी। Nifty बैंक क्या कर रहा है देखिए, एग्जैक्टली ऊपर, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे। लेकिन यहां पे आप देखेंगे अभी जो Bank Nifty का प्रीवियस लो था वो था 32,500 एंड मार्केट अभी है 34,300। तो यहां पे आप देखेंगे अभी भी मार्केट में डिफरेंस है ऑलमोस्ट 1700 पॉइंट्स का। यहां से एक चीज आप देख सकते हैं कि Bank Nifty में स्पेस है, बट अगर Bank Nifty को नीचे जाना है तो वो बिना Nifty के नहीं जा सकता। तो सिंपली आप बड़े टाइम फ्रेम में हमेशा एनालाइज करिए कि मार्केट स्ट्रक्चर कैसा बना रहा है, इसके हिसाब से आप स्पेशली इन्वेस्टमेंट या फिर आप स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हैं, आप दो दिनों के लिए, चार दिनों के लिए, पांच दिन के लिए कोई स्ट्राइक प्राइस को लेके ट्रेड करना चाहते हैं या ट्रेल करना चाहते हैं, तो उस केस में आपको बड़ा स्ट्रक्चर जरूर पता होना चाहिए कि मार्केट कहां पे कैसा एक स्ट्रक्चर बना रहा है, उसी हिसाब से आपका सही टाइम इन्वेस्टमेंट का हो सकता है या फिर सही टाइम मार्केट से पैसा निकालने का भी बन सकता है। इसी स्ट्रक्चर में आप स्क्रीन पे देखेंगे, ये जो पॉइंट्स हैं यहाँ पे इन्वेस्टर्स के लिए बहुत बढ़िया टाइम रहता है। यहां पे जब मार्केट था तो मैंने ऑलरेडी बता दिया था कि क्या ये सही टाइम है इन्वेस्टमेंट के लिए। हमेशा सही टाइम इन्वेस्ट के लिए कब है? जब मार्केट ऑलरेडी टॉप से 40%, 30%, 35% के आसपास डाउन हो तो वो सबसे बढ़िया मौका आपका इन्वेस्टमेंट का रह जाता है, बिकॉज आपका रिस्क फैक्टर कम हो जाता है एंड वहां से रिकवर करने का टाइम भी कम हो जाता है, जिससे आपका जल्दी प्रॉफिट बनने के चांसेस बन जाते हैं। तो सिंपली क्या कीजिएगा, जब भी मार्केट डीप आता है हर टाइम अपने पोर्टफोलियो को ऐड करते रहिए, अपने प्रीवियस में कुछ क्वांटिटी और ऐड करते रहिए, या फिर स्टॉक सिलेक्शन जिस तरह से अगर फाइनेंस में आपका पहले है, फाइनेंस स्टॉक आपके पास पहले से हैं तो आप हेल्थ के स्टॉक बाय कर सकते हैं। अगर आपके पास हेल्थ के स्टॉक ऑलरेडी हैं तो आप बैंक से रिलेटेड स्टॉक बाय कर सकते हैं। इस तरह से डिफरेंट कैटेगरीज को आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं, जिससे आपका पोर्टफोलियो भी बैलेंस रहेगा। साथ ही साथ डीप में सारे पोर्टफोलियो कभी भी एक साथ नीचे नहीं जाएंगे, तो आपका फंड भी हमेशा प्रॉफिट में दिखता रहेगा। तो यहां पे आपने देखा हम लोग क्या कर रहे हैं, हम बड़े टाइम फ्रेम में मार्केट का एक व्यू बना रहे हैं कि मार्केट इस टाइम खड़ा कहां पे, मार्केट बॉटम पे है। तो जो भी लोग इन्वेस्टमेंट के लिए देख रहे हैं वो यहां पे कुछ एक क्वांटिटी अपनी ऐड कर सकते हैं। चाहे तो मार्केट और नीचे जा सकता है जिसपे हमारा कंट्रोल नहीं है, बट यहां से क्या है, अगर मार्केट ने रिकवरी दिया तो बहुत बढ़िया आपका प्रॉफिट यहां से बन सकता है। तो चलिए गाइस, अगर आपको वीडियो का पॉइंट ऑफ व्यू अच्छा लग रहा है, अगर आपको मार्केट की अंडरस्टैंडिंग में कुछ हेल्प मिल रही है, तो सिंपली आप हमारी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं। और साथ ही साथ हमसे जुड़ सकते हैं My Trade Logic के नाम से, यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम और स्पेशली टेलीग्राम पे आप इसी नाम से हमें फाइंड आउट कर सकते हैं। और हमेशा की तरह जाते जाते राइट साइड में अटैच कर रहे हैं complete series basic about stock market, जिसमें डेडिकेटेड कंटेंट है नए लोगों के लिए जो नया कैरियर बनाना चाहते हैं मार्केट में या फिर स्टॉक मार्केट को सीखना चाहते हैं। हर चीज के बेस से आपको बताया गया है कि कैसे आप मार्केट को अंडरस्टैंड कर सकते हैं और कैसे आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। चलिए गाइस, मिलते हैं मंडे, तब तक के लिए एंजॉय करिए अपना weekend. Good luck and take care.